हेलो फ्रेंड्स गुद आफ्टरनून वेल्कम बाक टो दे चैनल कैसे हैं आप लोग तो फ्रेंड्स आज है 20 फेबरी और मुझे जाना है अभी एक फंक्शन में तो मैं बिल्कुल रेडी हो चुके हूं देखें बिल्कुल तयार हूं और निकल रही हूं बस थोड़ी देर मे आपको और मौसम दिखाती हूं नई इअडाल का कैसा हो रहा है थी तो इस तरह का मौसम है नई इताल में और तेंप्रेचर इस टाइम हो रहा है लगभग 15 डिगरी जिए के उसपास तो अच्छा सा प्लेजन्ट सा मौसम ही ज्हादा ठंड नहीं है बई अभी कल रहात जाटको बहुत तेज हवा थी, लेकिन इस टाइम हवा भी हलकी है, मतलब बहुत तेज हवा नहीं है, और आसमान आप देख सकते हैं, नीला तो बिल्कुल नहीं दिखाए दे रहा है, जैसा कि कुछ दिन पहले बिल्कुल bright होरा था, अब ही नहीं है, वैसा, लेकिन overall मौसम जो है वो बड़ा ही pleasant सा है घूमने का बड़ा अच्छा मौसम हो रहा है अभी पहाडों में धुन दो रही है हलागी लेकिन अभी मौसम बड़ा अच्छा बना हुआ है देखे लेक मैं दिखाती हूँ थोड़ा सा जूम करके अगर आपको समझ में आए तो लेक किनारे पर आप देख सकते हैं पानी बहुत कम हो चुका है वाटर लेवल काफी नीचे चला गया है तो लेक के किनारे बिलकुल ऐसे डेल्टा से दिखने लग गए है तो ये बड़ी चिंता का विशह है हमारे लिए कि अभी से पानी इतना कम है गर्मियों में बता नी क्या ह होने वाल है तो चलिए फिलाल चलते हैं भी और फिर मिलते हूं थोड़ी देर में आपसे मैं आई हूं महीला संगीत में और यहां चल रहा है देखे खाने का कारे क्रोंग तो यह है तली ताल की धर्मशाला जहां पर कारे क्रम चल रहा था और अब हम जा रहे हैं वापस यहां से तो तली ताल की धर्मशाला में आप आके रुख भी सकते हैं और वीडियो तो फ्रेंड्स यह है तली ताल का बजार बिलकुल टिपिकल पहाड़ी बजार टाइप का जैसा कि पहाड़ों में बजार होते हैं उसी तरह का अलागे अब काफी चेंज हो चुका है पहले बहुत हेरिटेज से मकान थे यहां पर अभी थोड़ा नए नए लोक वाले बन ग तो यहां पर है हमारे यह देखे टोनी मेडिकल स्टोर और टोनी दा कहता यह टोनी मेलो टोनी दा यह देखे पुराने-पुराने से घर और पुरानी सी मार्केट पड़ी सुन्दर लगती है किसे दिन डिटेल में बनाती हूं है का वीडियो अबी तो जल्दी में हूं तो यहां भी देखे कैरम चल रहा है मली दाल की दरख तो फ्रेंड्स यह पाहुँच चुके हम तली द और आई लब नई दाल का बोट जब से हटाया तो हटी गया है दुबारा भी लगने के कोई चांसे नहीं है तो नई दाल पहुचते ही सबसे पहले यही लोग दिखाए दिता है तो फटा फट चलते हैं मली दाल की तरफ और बाकी वीडियो शाम को कॉंटिन्यू करेंगे तो विल्कुल मौसम ऐसा होगा है बादल लग चुके है हवा चल रही है पर ठीक है अच्छा लग रहा है बढ़िया मेरे साथ है मनमुदा जो कि गाड़ी दोन रहे हैं भी तो मिलती है तो ठीक है नहीं तो फिर देखते हैं कैसे जाते हैं लेकि हमें तो मिल चुके टैक्सी तो हम टैक्सी से जा रहे हैं और बाद में दिखाती हूं वीडियो तो फ्रेंड शाम का टाइम हो चुका है मैं वापस मार्केट की तरफ आ गई हूं क्योंकि दिन में थोड़ी सी थकान हो गई थी तो मैं चली गई थी तो यह देखें यहां पर है सरस्वती जहां पर बहुत अच्छे अच्छे कपड़े मिलते हैं लेडिज जेंस वेर और यहां पर देखें 50% आफ के यह जो दिखाई दे रहे हैं तो इसका फायदा उठाई है और जितने भी लोकल्स हैं जो लेडिज अगर देख रही हैं आके कुछ यह ड्रेस देख सकते हैं देखें 50% आफ चल रहा है सब चीजों पर यहां पर तो बहुत सारी वेराइटी है जिस पर आफ मिलेगा आपको एक बार इनसे जान लेते हैं कि यह जो आफ चल रहा है यह किन-किन चीजों पर चल रहा है तो थोड़ा सा डिटेल हमको म परिच्चे तो क्या देना है परिच्चे तो जानते हीं कि सरुसती मैचिंग सेंटर के नाम पर दुकान है और जहां तर छूट की बात है हमने अप टू 50% रखा हुआ है जैसे वोलन में 50% है जैसे कुर्ती हो गई और आपके वोलन सूट है इसमें 40% है और कॉटन सूट में जैसे सूट लेना है एक सूट ले में 20% दो सूट ले में 30% डिसकांट है और जायतर बुलन जैसे आपके कारडिगन हो गई और बच्चों की स्वेटर हो गई उसमें 50% डिसकांट है तो चलिए बड़ी अच्छी यहां पर ओफर चल रही है और देखे इस तरह के यहां पर और भी कपड़े आपको मिल जाएंगे बहुत सारी वेराइटी है अनलिमिटेड वेराइटी है और बहुत ही अच्छी है तो आईए और फाइदा उठाईए यहां जो चूट चल रही है उसका तो दिन में भी थोड़ा सा मैं दिखा दूंगी यहां पर तो किस तरह का समान ह मैं एक बार चेक कर लेंगे फिलाल मैं सिर्फ अब इन्फोर्मेशन दे रही हूं कि यहां पर देखे चूट चल रही है तो फटा फटा आईए और फाइदा उठाईए तो थांक्यू सो मच तो यहां से मैं आ गई हूं नीचे और अब भी थोड़ा चाय की दुकान पर स्वारे हैं तोड़ा सर से मिलने के लिए फिलाल आप देखे खडी बजार का नजारा अरे तो सर जिं से मिलने जारहे थे वो इधर ही आ गए हैं यह देखे हमारे जहूर सार रहे हमारे ठीकर चल इंसे मलती हों नीच Ugh ऑ सूंने तो यह है हमेशा की तरह बोट्या की यांच टिबेटन मार्केट वाला एरिया और साथ में इधर है चाट पाक तो लोसर है तीन दिन का जिसकी वज़े से मार्केट तीन दिन के लिए क्लोज है बोटिया मार्केट भी और टिबेटन मार्केट भी तो तीन दिन के लिए यह close रहने वाली हैं क्योंकि यहाँ पर है इनका त्योहार इनका नया साल यानिकी लोसर टिबेटन न्यू यर कहते हैं उसे और सामने देखे निया देव मंदिर है तो आप दर्शन कर सकते हैं और इधर है गुर्द्वारा तो यह अच्छा सा महौल बना रहता है नेगी ताल में एक हलागि आज यहाँ पर थोड़ा खाली खाली लग रहा है क्योंकि आज जल्दी दुकाने यहाँ पर क्लोस हो गई है तो यहार की वज़े से तो कल अगर कोई आये नेगी ताल तो तीन दिन के लिए यह मार्केट क्लोस है तो यहाँ पर कुछ समान मिलने वाला नहीं है तो यह ध्यान रखिएगा तो चलिए फ्रेंट्स आज के वीडियो को मैं करती हूँ एंड यहीं पर और कल मिलती हूँ आपसे नए वीडियो के साथ चलिए फिर बाई बाई यह और तो